इस क्वेश्चन में कह रहा है a square lawn is surrounded by a path 2.5 metre wide. एक Square लॉन है, ये देखिए ये लॉन है, is surrounded by a path, इसके चारों तरफ 2.5 मीटर वाइड क्या है, पाथ है। ये है, ये हमारा पाथ है जो कितना है, 2.5 मीटर वाइड है। अब आगे क्या कह रहा है, if the area of the path is 165 metre square, अगर ये Area 165 मीटर Square है, find the area of the lawn, तो हमें इस लॉन का Area निकालना है। तो कैसे निकालेंगे, देखिए ये हमारा 2.5 मीटर वाइड है, राइट, और इस पाथ का Area दे रखा है। तो अब सबसे पहले हम नेमिंग कर देते हैं, A B C D E F G H. हमें अंदर वाले लॉन का Area निकालना है, तो कैसे निकालेंगे, देखिए अब हम ई एफ की साइड एक्स मान रहे हैं, हम एक साइड को जो लॉन है उसकी साइड को एक्स मान लेते हैं, राइट। तो let the side E F, जो साइड है वो एक्स है, राइट, एक्स मीटर है। अब तो अब हम क्या करेंगे, इसका Area निकाल लेते हैं, area of E F G H, जो क्या होगा, साइड इंटू साइड होता है, तो that means X into X हो जाएगा। साइड एक्स थी तो that means X square metre square आ गया हमारा Area इस लॉन का। अब हमें एक्स की वैल्यू कैसे निकालेंगे, देखिए अब हम ई एफ को एक्स माना तो ए बी की वैल्यू निकाल सकते हैं, साइड ए बी कितनी हो जाएगी, देखिए अगर ये एक्स थी तो 2.5 मीटर वाइड हमारा पाथ था, तो अगर हम इस एक्स में 2.5 इधर का और 2.5 इधर का ऐड कर देंगे तो हमारी ए बी आ जाएगी। तो वही कर रही हूँ, ई एफ में हम 2.5 मीटर दोनों तरफ का ऐड कर देंगे, तो अब हमारी साइड कितनी आ जाएगी, देखिए x plus 2.5 plus 2.5 5 हो गया, तो ये आ गई हमारी x plus 5 metre side आ गई। तो Area निकाल लेंगे, area of A B C D, A B C D का Area कितना आ जाएगा हमारा। हमने ऐसा क्यों किया है, पहली बात हमें पाथ का Area दे रखा है, पाथ का Area कैसे निकलेगा, जब हम बड़े वाले Square में से छोटे वाले Square का Area माइनस कर देंगे तो हमारा पाथ का Area निकलेगा और तभी हमारी एक्स की वैल्यू निकल पाएगी, इसलिए हमने ये सब किया है। तो अब ये कैसे होगा, side into side, that means A B into A B, तो x plus five into X plus फाइव। तो ये कैसे होगा, देखिए इस टाइप का क्या होता है, ये सेम वैल्यूज है तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, x प्लस फाइव का होल Square भी लिख सकते हैं। और इसका फॉर्मूला क्या होता है, a प्लस बी के होल Square का फॉर्मूला क्या होता है, a square plus B square plus two A B. और a यहाँ पे x है और b यहाँ पे फाइव है, तो वही कर रही हूँ, a square plus B square plus two A B. तो ये कितना आ गया, x का Square एक्स Square, फाइव का square twenty five plus two five ज़ा टेन एक्स। ये आ गया Area of A B C D. अब हमें Area ऑफ पाथ दे रखा है, तो Area ऑफ पाथ कैसे निकलेगा, अगर हम बड़े वाले Square के Area में से छोटे वाले Square का Area माइनस कर देंगे तो Area ऑफ पाथ निकल जाएगा। तो Area of A B C D में से हम माइनस कर देंगे Area of E F G H, तो हमारा पाथ का Area निकल जाएगा। तो पाथ कितना दे रखा है हमें, Area 165 मीटर Square दे रखा है। और ए बी सी डी का Area कितना आया था, ये वाला x square plus twenty five plus ten x आया था। और ई एफ जी एच का Area कितना आया था हमारा, एक्स Square, तो यहाँ पे एक्स Square लिख दिया। अब जो कैंसिल होता है उसको कैंसिल कर देंगे। तो देखिए एक्स Square से एक्स Square कैंसिल हो गया क्योंकि एक प्लस का था एक माइनस का था, तो ये कितना आ गया है 165 इक्वल्स टू 25 प्लस टेन एक्स। तो x की वैल्यूज एक साइड और बाकी टर्म दूसरी साइड, तो 165 अपनी जगह रहा और 25 उधर जाके माइनस का हो गया, तो टेन एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, दैट इज फाइव में से फाइव गया जीरो, फोर एंड वन, तो x कितना आ गया 140 अपनी जगह रहा और 10 डिवाइड में आ गया, और 0 से 0 कैंसिल होते ही x की वैल्यू कितनी आ गई 14 आ गई। अब x 14 आ गया तो हम Area ऑफ लॉन निकाल सकते हैं x के आते ही, तो Area ऑफ लॉन कहें या ई एफ जी एच कहें, बात एक ही है, जो कितना था एक्स Square था, तो दैट मीन्स 14 इंटू 14 था, दैट मीन्स 196। 14 इंटू 14 होता है 196। आप चाहें तो करके भी देख सकते हैं। 14 फोर इज 56, 5 कैरी, 14 वन ज़ 14 प्लस 5 इज 19, 196 हमारा मीटर Square इस लॉन का Area आ गया answer. Let's do next question now.